हमने छेड़ ही दिया है और उस पर हम सीएट के मैनेजमेंट से भी बात कर रहे थे। हमारे साथ अब यतिन स्टूडियो में जुड़ गए हैं और यतिन से समझेंगे कि कच्चे तेल में जो 70 डॉलर उसके नीचे के भाव देखने को मिले, इसका सीधा इम्प्लीकेशन ONGC Oil India पर आता है, लेकिन कुछ रिपोर्ट्स कह रही हैं कि शायद इन पर इतना बुरा असर ना पड़े। यतिन बताइए क्या कहा जा रहा है?
तो हर्षदा देखिए, बहुत सारी जियोपॉलिटिकल रीजंस की वजह से क्रूड में आप एक अप डाउन देख रहे हैं। ग्लोबल इकोनॉमी के स्लो डाउन के चलते crude oil में प्रेशर है। पिछले कुछ दिनों में 80 डॉलर, फिर 75, अब 70 डॉलर प्रति बैरल के नीचे आपको crude oil यानी कच्चा तेल जाता हुआ नजर पड़ा है। ऑब्वियसली जो ONGC और Oil India जैसे काउंटर्स हैं, यहाँ से आपको पीक से एक अच्छा करेक्शन देखने को मिला है। पाँच से सात परसेंट औसत दोनों स्टॉक्स पीक से अभी रिसेंट हाई से गिरे हैं। लेकिन ब्रोकरेजेस का मानना यह है कि बहुत चिंता करने की बात नहीं है, क्योंकि जो मार्जिनल कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है Crude oil का, वो लगभग सत्तर डॉलर प्रति बैरल के हिसाब से ही है। यूएस में जो शेल गैस का उत्पादन होता है या नए जो डिस्कवरीज हो रही हैं डीप वाटर में, उनका जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है काफ़ी ज़्यादा है। तो इस हाल में लगता नहीं है कि क्रूड बहुत ज़्यादा यहाँ से नीचे गिरे। एक बात ये हुई। दूसरी बात कि जो ओपेक प्लस जो काउंसिल है, जो देशों का समूह है, जो Crude oil का कार्टेल माना जाता है, इनका भी जो प्रोडक्शन इंक्रीज का शेड्यूल था इन्होंने डिफर कर दिया ढाई महीने के अंतराल से। तो कहीं ना कहीं ये डिसीजन जो हो रहा है, इससे कहीं ना कहीं सप्लाई पे आपको एक राहत मिलती नज़र पड़ेगी, ओवर सप्लाई की कंडीशन नहीं बनेगी। और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जिससे भारतीय ऑयल एंड गैस कंपनीज को फ़ायदा हो सकता है वो है सरकार की नई पॉलिसी, जहां जो नए फील्ड्स हैं और जो एडिशनल प्रोडक्शन ONGC और Oil India ने टारगेट किया है, अगर वो हासिल हो जाता है तो इनके जो मार्जिनल गैस और ऑयल ब्लॉक्स हैं, इनके प्रोडक्शन पे 20 परसेंट तक इनको इंसेंटिव मिलेगा बाजार मूल्यों के मुकाबले। तो इस हिसाब से जो इंक्रीमेंटल कंपनियां प्रोडक्शन कर रही हैं, इनमें मार्जिन्स काफ़ी अच्छे हैं। और कहीं ना कहीं प्रभुदास लीलाधर को भी यही लगता है कि पचहत्तर अस्सी डॉलर्स की जो रेंज है Crude oil की, ये अब लॉन्ग टर्म एवरेज के आसपास हो जाएगी। और वॉल्यूम की बात करें तो अगले वित्त वर्ष में ONGC की जो वॉल्यूम है गैस सेगमेंट से वो लगभग सात परसेंट बढ़ेगी। और आ, अगर हम Oil India की बात करें तो सोलह परसेंट से आ, ये सी ए जी आर से बढ़ने की उम्मीद है गैस का प्रोडक्शन। तो अच्छा गैस प्रोडक्शन हो सकता है जिससे एक टेलविंड रह सकता है अर्निंग्स को। और दोनों स्टॉक्स पे उनकी खरीदारी की सलाह है। ONGC पे उनका टारगेट है तीन सौ तीस रुपये के आसपास और Oil India पे सेवन एटी सिक्स के टारगेट के साथ वो खरीदारी की सलाह दे रहे हैं।
ओके, तो ये इस समय ONGC और Oil India पर व्यू। गौरांग जी गुड आफ्टरनून। ONGC पर क्या व्यू है, क्योंकि एक 340 तक गया था ये स्टॉक, मल्टी ईयर ब्रेकआउट दिखाया, उसके बाद इस स्टॉक में लगातार गिरावट है और 340 से अब 290, आ, तो अच्छी खासी करेक्शन करीब 15% की।
आपको भी शुभ दिन अनुज जी हमारे तरफ से। तो 330 340 तक के लक्ष्यांक हमारे भी है ONGC पर। और मेरे ख्याल से जो अभी यतिन बता रहे थे, अगर जल्द समय में और पहली तारीख पर अगर ये उत्पादन हो जाता है शुरू, तो मेरे ख्याल से एक बहुत बड़ा फायदा न तो सिर्फ इन सब कंपनियों का जैसे Oil India, ONGC वगैरह, बल्कि हमारा जो ऑयल पूल डेफिसिट अकाउंट है वहां पर भी मेरे ख्याल से एक बहुत अच्छा असर आएगा, क्योंकि कच्चे तेल के दाम भी निचले स्तर पर चल रहे हैं। तो अगर है निवेश आपका तो बने रहे ONGC में, Oil India में, including gas authority of India. Anuj भाई, इस पर भी लंबी अवधि के लिए खरीदारी की राय है।